दोस्तो कलर्स चैनल पर प्रसारित हो रहा है सीरियल पिंजरा खूब सूर्थी का जिसमें मयूर्य का करदार निभा कर देश भर की लोगों के दिलों दिमाग में च्छा जाने वाली अभिनेत्री रिया शर्मा के इस करदार को खूब पसंद किया जा रहा है जिसकी जिंदगी ओंकार की जिंदगी में जाने के बाद एक नया मोड लेती है और इसी दिल्चस्प स्टोरी के साथ आज अभिनेत्री रिया शर्मा टीवी इंडॉस्ट्री की मोस्ट फेमस एक्ट्रस बन चुकी है लेकिन दोस्तो क्या आप जानते हैं कि सीरिल में ओंकार की पत्नी के तोर दिखाई दे रही रिया शर्मा असल सिंदगी में अपना हमसफर ढूंड चुकी हैं और जल्धी उनसे शादी रचाने वाली हैं जी हां सई सुना आपने रिया शर्मा जल्धी अपने पसंद के लड़की के साथ शादी रचाने वाली हैं तो आकरकार कौन है वो शक्स जो च इक तो बनता है। चलकर महराजा की जैहो सीरियल में मुख्य भूमिका के लिए चुना गया। और अब ये सीरियल पिंजरा खुबसूर्ती का में भी मयूरा की मुख्य भूमिका निभाकर सभी का दिल जीत रही है। लेकिन अगर बात करें कि कौन है वो खुशनसीब जो बनने जा रहा है। आप सभी की चहेती अभिनेतरी रिया शर्मा का हमसफर। तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि रिया शर्मा जिससे शाधी रचाने वाली हैं। वो कोई और नहीं बलकी इनके को स्टार साहिल उपपल हैं। जी हाँ, वही साहिल उपपल जिन्हें आप इन दिनों सीरियल पिंजरा खुबसूरती का में इनके ऑपोजिट मुख्य भूमिका के तौर पर ओंकार शुकला के करदार में देखा जा रहा है। बता दें कि साल 2020 में शुरू हुए इस सीरियल में साथ काम करने के दरान ही दोनों एक दूसरे के काफी अच्छे दोस्त बन गए थे, जिन्हें अकसर रियल लाइफ में भी एक दूसरे के साथ स्पॉर्ट किया जाता था। लेकिन अब दोनों की ये जोड़ी दोस्ती के रिष्टे से आगे निकल कर हम सफर में तबदील होने जा रही है। और अब इनका ये रिष्टा और भी जादा मजबूत होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप है। झाल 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 झाल